हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड 148 चक्रव्यूह। अब तक इस कहानी में हमने अब तक देखा कि देखते ही देखते वो दिव्य शक्ति पास भुजंग के सीने के आर पार हो गया। भुजंग वहीं गिर गया, उसके मुंह से ग्रीन कलर का लिक्विड निकलने लगा था। भुजंग अपनी दोनों आंखें खोलकर श्रेया और शिव को देख रहा था और उनको देखते देखते उसने अपनी आखिरी सांस ली थी। वही शिव और श्रेया भुजंग के मरते ही उसके मुंह से निकल रहे उस ग्रीन लिक्विड को एक बोतल में कलेक्ट करके अपने पास रख लेते हैं। ये लिक्विड आगे जाकर उनके बेहद काम आने वाला था। वही दूसरी तरफ ब्लैक आइलैंड के कारागृह के एक कमरे में किसी को जंजीरों से बांध कर रखा था और दो शैतान उसके ऊपर कोड़े बरसाए जा रहे थे, जिससे जंजीरों से बंधे हुए शख्स की दर्दबारी चीखें उस पूरे कारागृह में गूंज रही थी, जिसे सुनकर उस कारागृह में कैद कैदी डर के मारे कांप रहे थे। अब आगे डार्क आइलैंड। डार्क आइलैंड पर एक बेहद ही भयानक कारागृह भी था जिसमें विकराल के कई दुश्मन कैद थे। उसी कारागृह के एक रूम में एक कैदी को जंजीरों से बंधा हुआ था। उस कैदी की अवस्था बेहद ही खराब थी। उस कैदी के शरीर पर जो कपड़े थे वे बेहद ही पुराने थे, जो कि जगह जगह पर फटे हुए थे। उसका चेहरा अंधेरा होने की वजह से साफ दिखाई नहीं दे रहा था। उस कैदी के शरीर पर जगह जगह पर जख्मों के निशान थे और उसमें से खून निकल रहा था। उस कैदी को देखकर ऐसा लग रहा था कि उसको हर रोज टॉर्चर किया जाता था, और बात भी सही थी, उस कैदी को हर रोज बेहद ही बुरी तरह से टॉर्चर किया जाता था। अभी भी उस कारागृह में दो बेहद गंदे दिखने वाले राक्षस उसके कमरे में एंटर करते हैं और आते ही अपने साथ लाई हुई ठंडी पानी की बुकेट को उस कैदी पर उड़ेल देते हैं, जिससे वो कैदी अपनी बंद हुई आंखें खोलकर अपना चेहरा ऊपर करके अपने सामने मौजूद दो शैतानों की तरफ देखता है, जो कि बेहद ही गंदी हंसी हंस रहे थे। उनको देखकर वो कैदी अपना मुंह बनाकर कहता है, आ गए तुम दोनों अपनी ये सड़ी सी शकल लेकर, मैं तुम दोनों का ही वेट कर रहा था। वैसे आज तुम दोनों को नहीं लगता क्या तुम दोनों लेट हो गए हो? कोई ना, अब आ गए हो तो अपना रोज का काम भी शुरू कर दो। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर उन दोनों शैतानों को बेहद गुस्सा आता है। उनमें से एक शैतान आगे आकर उसके चेहरे पर मुक्का मारता है और अपनी गुस्से भरी आवाज में कहता है, लगता है तुम में बेहद चर्बी चढ़ गई है, निकालनी पड़ेगी। रोज इतना मार खाता है फिर भी अपना मुंह नहीं खोलता साला। उद्धरण चिन्ह डॉट। वो कैदी को उस शैतान के मुके से कोई फर्क ही नहीं पड़ता। वो अपना चेहरा उठाकर उस शैतान के आंखों में आंखें डालकर कहता है, वो क्या है ना, मैं अपने माँ का बेटा हूँ, तुम लोगों के जैसे नहीं जिनके माँ बाप का ही कुछ पता नहीं, जो कि उस विकराल के शक्तियों से पैदा हुए हो और उसके ही इशारे पर काम कर रहे तुम जैसे गिद्धों में इतना दम नहीं कि वो ठाकुर राजवीर का मुंह खुलवा सके। तुम लोग को मुझे जीतना टॉर्चर करना है, कर लो, एक बार बस मुझे यहाँ से बाहर निकलने दो, तब तुम लोगों को छठी का दूध याद न दिलाया तो मेरा नाम भी राजवीर ठाकुर नहीं।
उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर दूसरा शैतान गुस्से से अपने सामने जंजीरों से बंदे राजवीर ठाकुर का जबड़ा पकड़ते हुए उसे कहता है, राजवीर राजवीर राजवीर, पता नहीं तुम्हें किस बात का गुरूर है, इतनी बार मुँह की खा चुके हो, फिर भी विकराल की कैद से छूटने के सपने देख रहे हो, जो कि तुम्हारे इस ज़िंदगी में कभी पूरा न हो पाने वाला ख्वाब है। तुम क्यों हर रोज इतना टॉर्चर झेलते हो, बता दो ना हमारे महाराज को जो तुमसे जानना है, वो वैसे भी तुमको तो पता है, मानव बस मैक्सिमम सौ साल ही ज़िंदा रह सकता है। मेरी मानो तो विकराल के लिए काम करोगे तो तुम जब तक चाहो तब तक इस दुनिया में जीवित रह सकते हो, ऊपर से तुम्हें शक्तियाँ मिलेगी वो और ही बात है। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात सुनकर राजवीर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है, जैसे उसका मज़ाक उड़ा रहा हो। राजवीर अपनी हँसी कंट्रोल करते हुए कहता है, तुम लोगों को जो कहना कहो, मैं बेहद ही जल्द यहाँ से आज़ाद हो जाऊँगा, और सबसे पहले तुम दोनों को एक भयानक मौत दूँगा, और मुझे इंसान ही रहने दो, मुझे तुम लोगों के जैसे शैतान बनकर सौ साल से ज़्यादा जीने की ख्वाहिश नहीं है। उद्धरण चिन्ह डॉट। दोनों ही शैतान गुस्से में आ जाते हैं। उन दोनों में से एक शैतान जो कि काले कोए जैसे था, वो आगे आकर राजवीर का चेहरा अपने सामने करके कहता है, साला कैद में होने के बाद भी कैद से बाहर निकलकर हमको मारने का सपन देखता है, जो कि तुम्हारी इस ज़िंदगी में कभी पूरा नहीं होने वाला। राजवीर ठाकुर, पता नहीं तुम किस मिट्टी के बने हुए हो कि तुमको कितना लालच दिया, तुम मान ही नहीं रहे हो। उसकी बात सुनकर राजवीर अपनी कड़क आवाज में कहता है, तुम दोनों ने और तुम्हारे उस विकराल ने क्या मुझे तुम जैसा समझा है? तुम्हारे बहलाने फुसलाने से मैं मान जाऊँगा? हरगिज नहीं। जो इतनी आसानी से मन जाए वो राजवीर ठाकुर नहीं। तुम दोनों और तुम्हारा वो विकराल भी देखेगा कैसे मैं तुम्हारे ही सामने से तुम्हारे इस कैद से आज़ाद हो जाऊँगा। उद्धरण चिन्ह डॉट। राजवीर की बातें सुनकर उन दोनों शैतानों को राजवीर पर बेहद गुस्सा आ रहा था। वो हर बार उनके महाराज का अपमान कर रहा था, इसलिए वो दोनों पास में पड़ा इंटर उठाकर राजवीर को मरने लगते हैं, जिससे राजवीर की दर्दनाक चीखें उस कमरे में गूंज जाती है। साथ में पूरे कारागृह में भी उसकी चीखें सुनाई दे रही थी। वही राजवीर को जहाँ पर कैद किया था, उससे कुछ ही दूरी पर एक बड़े से कारागृह के कमरे में पूरी सिंघानिया और मेहरा फैमिली थी, जिन्हें अब तक होश आ चुका था और उनको पता चला गया था कि वो विकराल नाम के व्यक्ति के कैद में है। इससे ज़्यादा उनको ज़्यादा कुछ भी पता नहीं था। सभी डरे हुए थे। उनके कान में जब किसी की दर्दनाक चीखें पड़ती है तो सभी डर जाते हैं। खुशी तो डर के मारे रोने लगती है, जिसे आदित्य अपने गले लगाकर शांत करने की कोशिश कर रहा था। वहीं दूसरी तरफ़ श्रेया और शिव भुजंग को मारकर आगे बढ़ रहे थे। श्रेया और शिव ब्लैक आइलैंड से कुछ ही दूरी पर थे। अब तक उनके रास्ते में कोई नहीं आया था, जिससे उनको थोड़ा आचार्य होता है। वो दोनों सतर्क हो जाते हैं। वो अब ब्लैक आइलैंड के पास आकर कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते थे।
दोनों ही खुद को एक छोटे से तितली में बदल कर धीरे धीरे उड़ते हुए ब्लैक आइलैंड की तरफ जाने लगते हैं। वही दूसरी तरफ विकराल को अपने सबसे खास वफादार पालतू जानवर भुजंग के मरने की खबर मिल चुकी थी, जिससे वो बौखला गया था और इसी के साथ उस तक ये खबर भी पहुंच गई थी। श्रेया और शिव ने ब्लैक समुद्र में प्रवेश कर लिया था और वो दोनों ही तेजी से ब्लैक आइलैंड की तरफ बढ़ रहे थे। विकराल को ये पता चलते ही वो जल्द ही अपने सारे आदमियों की सभा बुलाता है। विकराल के लिए काम करने वाले सभी काली शक्तियां उस सभा में उपस्थित थी और विकराल अपनी चेयर पर बैठा था। इस वक्त उसका औरा बेहद ही खतरनाक था, जो किसी को भी उसके आगे सर उठाने की मंजूरी नहीं देता था। शकीरा और राजकुमारी सितारा भी उस सभा में उपस्थित थे। वहां इस सभा में आए सभी महाराज विकराल के बोलने का इंतजार कर रहे थे। तभी उस सभा की शांति को तोड़ते हुए विकराल की आवाज उस सभागृह में गुमती है, जो कि कह रहा था कि आप सबके मन में एक प्रश्न चल रहा होगा ना कि मैंने तुम सबको इसे अचानक जल्दबाजी में क्यों बुलाया। आप सबको यहाँ बुलाने की एक खास वजह है। आप सब तो जानते हैं कि हमारे साम्राज्य को सिर्फ एक ही ईशान से खतरा है और वो और कोई नहीं बल्कि महाकाली का अंश है। उसने इस धरती पर जन्म भी ले लिया है और वह हमारी तरफ तेजी से बढ़ रही है। हमें कैसे भी करके उसे ब्लैक आइलैंड तक पहुंचने से रोकना है, जब तक महागुरु हम सबके बीच न आ जाए। उद्धरण चिन्ह डॉट। इतना कहकर विकराल चुप हो जाता है। फिर अपनी सामने मौजूद सारी काली शक्तियों को एक नज़र देखकर कहता है, हमें अभी के लिए हमारे साम्राज्य को अपनी साम्राज्य की सुरक्षा बढ़ाने की आवश्यकता है। उतना कहकर विकराल अपने सामने मौजूद दो लोगों को कहता है, जलन और नयन, तुम दोनों आइलैंड के बाहर जाकर उन दोनों को रोको। किसी भी हालत में आने वाले दो दिनों से पहले वो दोनों हमारे साम्राज्य में एंटर ना कर पाए और एक बात का खास ख्याल रखना, वो दोनों किसी भी बेस में हो सकते हैं, तो तुमको कोई भी शक्ति का अपने आसपास होने का एहसास हो तो तुम उसे पकड़ लेना। कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। उन दोनों को तुमको छल से कैद करना है। उद्धरण चिन्ह डॉट। विकराल की बातों को जलन और नयन अच्छी तरह से समझ रहे थे। दोनों ही अपना सर झुकाकर कहते हैं, आप बिल्कुल निश्चित रहिए महाराज, हम संभाल लेंगे, जल्द ही वो दोनों आपके सामने होंगे, क्योंकि अभी तक हमारे छल से कोई बचा नहीं और नहीं जलन के जाल से कोई निकल पाया है, तो आप हमारी तरफ से बेफिक्र रहिए। उद्धरण चिन्ह डॉट। उन दोनों की बात सुनकर विकराल के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। वो कहता है, मुझे तुम दोनों से इसी चीज़ की उम्मीद है। आशा है तुम दोनों मुझे निराश नहीं करोगे। उद्धरण चिन्ह डॉट। जलन कहती है, महाराज आज तक आपने हमें सौंपा हुआ काम कभी अधूरा रहा है, कभी हमने आपको निराश किया है क्या? तो इस बार भी हम आपको निराश नहीं करेंगे। उद्धरण चिन्ह डॉट। नयन कहता है, जलन बिल्कुल ठीक कह रही है महाराज, अब हम दोनों को जाने की आज्ञा दीजिए। उद्धरण चिन्ह डॉट। विकराल बस अपने हाथ के इशारे से उन दोनों को वहां से जाने की आज्ञा दे देता है। उन दोनों के जाते ही विकराल सेनापति तानसेन को पूरे आइलैंड की सुरक्षा बढ़ने का आदेश देता है। उसके बाद वो वहां मौजूद सभी काली शक्तियों के साथ मिलकर आगे होने वाले युद्ध के लिए एक बेहद ही खतरनाक चक्रव्यूह बनाता है।
जिसमें एक बार दुश्मन फंस जाए तो उसमें से बाहर निकलना उसके लिए बेहद ही कठिन है। उद्धरण चिन्ह डॉट। कुछ ही देर में सारे ज़रूरी प्रश्नों पर चर्चा करने के बाद सभागृह से सभी चले जाते हैं। सभागृह में अभी बस राजकुमारी सितारा, शकीरा और विकराल ही मौजूद था। विकराल उन दोनों की तरफ़ देखकर कहता है, मुझे तुम दोनों से बेहद ज़रूरी बात करनी है। पर वो बात हम ये पर नहीं करेंगे, चलो मेरे कक्ष में चलते हैं। उद्धरण चिन्ह डॉट। दोनों ही उसकी बात मानकर उसके पीछे उसके कक्ष की तरफ़ चले जाते हैं। तालकेय के भव्य कक्ष में विकराल इस वक्त अपने सिंहासन पर बैठा था और उसके सामने रखे दो सिंगल सोफा चेयर पर सितार और शकीरा बैठे थे। दोनों ही विकराल के तरफ़ देख रहे थे, उसके बोलने का इंतज़ार कर रहे थे। विकराल उन दोनों की तरफ़ देखकर कहता है, शकीरा तुम और सितारा दोनों को ही अपना वेश बदलकर कारागृह में जाकर श्रेया की फैमिली को अपने वश में करना है। और मुझे पता है, ये कम तुम दोनों आसानी से कर सकते हो। उद्धरण चिन्ह डॉट। दोनों ही विकराल की बात सुनकर अपने चेहरे पर डेविल स्माइल लाकर अपना सर हाँ में हिलाते हैं। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड। आप सबको आज का ये एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। कहानी में आगे क्या होगा, जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला episode. Friends thank you for watching. Episode 149 अदृश्य दुनिया अब तक, इस कहानी में हमने अब तक देखा कि कुछ ही देर में सारे ज़रूरी प्रश्नों पर चर्चा करने के बाद सभागृह से सभी चले जाते हैं। सभागृह में अभी बस राजकुमारी सितारा, शकीरा और विकराल ही मौजूद था। विकराल उन दोनों की तरफ़ देखकर कहता है, मुझे तुम दोनों से बेहद ज़रूरी बात करनी है। पर वो बात हम ये पर नहीं करेंगे, चलो मेरे कक्ष में चलते हैं। उद्धरण चिन्ह डॉट। दोनों ही उसकी बात मानकर उसके पीछे उसके कक्ष की तरफ़ चले जाते हैं। तालकेय के भव्य कक्ष में विकराल इस वक्त अपने सिंहासन पर बैठा था और उसके सामने रखे दो सिंगल सोफा चेयर पर सितार और शकीरा बैठे थे। दोनों ही विकराल के तरफ़ देख रहे थे, उसके बोलने का इंतज़ार कर रहे थे। विकराल उन दोनों की तरफ़ देखकर कहता है, शकीरा तुम और सितारा दोनों को ही अपना वेश बदलकर कारागृह में जाकर श्रेया की फैमिली को अपने वश में करना है। और मुझे पता है, ये कम तुम दोनों आसानी से कर सकते हो। उद्धरण चिन्ह डॉट। दोनों ही विकराल की बात सुनकर अपने चेहरे पर डेविल स्माइल लाकर अपना सर हाँ में हिलाते हैं। अब आगे, विकराल शकीरा और अपनी बहन राजकुमारी सितारा को श्रेया की फैमिली को अपने वश में करने के लिए कहता है। उसकी बात पर दोनों ही अपना सर हाँ में हिलाते हैं। इस वक्त उन दोनों के चेहरे पर डेविल स्माइल आ जाती है। उन दोनों को देखकर ऐसा लग रहा था कई दिनों बाद उन दोनों को उनके मनपसंद का कोई काम मिला था। वो दोनों ही विकराल के रूम से बाहर आकर एक दूसरे की तरफ़ देखकर डेविल स्माइल करके आँखों ही आँखों में एक दूसरे से कुछ इशारा करते हैं और ब्लैक आइलैंड के कारागृह की तरफ़ बढ़ते हैं, जहाँ पर श्रेया की फैमिली को इस वक्त कैद करके रखा गया था। शकीरा और सितारा दोनों इस कुछ ही समय में कारागृह में मौजूद थे। वो दोनों ही जहाँ पर सिंघानिया और मेहरा फैमिली कैद थे, उस रूम के बाहर खड़े थे।
दोनों ही एक दूसरे की तरफ देखते हैं, फिर उस रूम का डोर खोलकर उस रूम में एंटर करते हैं और अपनी सामने मौजूद सिंघानिया और मेहरा फैमिली को देखने लगते हैं। वही उस कमरे का डोर खुलते ही मेहरा फैमिली और सिंघानिया फैमिली की नज़र भी उस तरफ चली गई थी। सभी हैरानी से अपने सामने खड़े दो लोगों को देख रहे थे, जिनका पहनावा पुराने जमाने का लग रहा था। वही उन दोनों को देखकर आदित्य अपनी जगह से खड़े होकर उन दोनों से कुछ ही दूरी पर खड़ा हो जाता है और अपने आंखों में ढेर सारा गुस्सा लेकर उन दोनों की तरफ देखकर कहता है, तुम लोगों ने हमें ये पर क्यों कैद किया है और मेरी बहन और शिव कहाँ पर है? तुम दोनों जानते भी हो तुम लोगों ने किसको कैद किया है? उद्धरण चिन्ह डॉट। आदित्य को खुद से ऊंची आवाज करके बात करना सितारा को पसंद नहीं आया, तो वो आदित्य की तरफ अपनी लाल आंखों से देखते हुए कहती है, चुप चुप, एकदम चुप, तुमको पता भी है कि तुम किसके सामने अपनी जबान लड़ा रहे हो, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं कोई मुझसे ऊंची आवाज में बात करे तो अपनी आवाज नीचे रखना समझे। उद्धरण चिन्ह डॉट। वही आदित्य को उसकी बात सुनकर बेहद गुस्सा आ गया और उसने गुस्से से अपने हाथ की मुट्ठी बंद कर ली और वो उसको कुछ कहने ही वाला था कि तभी रोहन उसके साइड में आकर खड़ा हो जाता है। रोहन को सितारा का आदित्य से इस तरह बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, इसलिए वो सितारा को अपनी जलती हुई आंखों से देखते हुए कहता है, वो तुम क्या कही कि राजकुमारी हो क्या, और अगर तुमको नहीं पसंद कि कोई तुम्हारे आगे कोई ऊंची आवाज में बात करे तो हमने तुमको नहीं कहा था कि हमारे आगे आकर खड़ी हो जाओ और हमारी बातें सुनो और अपनी जबान संभाल कर बात करना, समझ में आया कि नहीं? उद्धरण चिन्ह डॉट। पहले ही आदित्य की बात से सितारा गुस्से में थी और अब रोहन की बातों से उसका गुस्सा और बढ़ गया। सितारा अपनी लाल आंखों से घूर कर रोहन की तरफ देखती और कहती है, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरे सामने यानी कि राजकुमारी सितारा का अपमान कर रहे हो। उद्धरण चिन्ह डॉट। विकी आगे आकर कहता है, क्या कहा तुमने राजकुमारी? तो तुम राजकुमारी हो और वो तुम्हारे पीछे जो है वो तुम्हारा बॉडीगार्ड है ना? वैसे राजकुमारी हम जान सकते हैं क्या आपने हमको किस लिए किडनैप किया है? उद्धरण चिन्ह डॉट। सितारा अभी गुस्से में थी, वो गुस्से के मारे कुछ ऐसा न कह दे जिससे वो ही मुसीबत में आए, इसलिए शकीरा सितारा के आगे आकर खड़ा हो जाता है और अपने सामने खड़े आदित्य, रोहन और विकी की तरफ देखकर कहता है, वो तो तुम लोगों को जानना है कि तुम लोगों को हमने किडनैप क्यों किया है, तो मैं तुम दोनों को बताता कि वो क्या है ना, हमें महाकाली का अंश यानी कि श्रेया चाहिए, वो हमारे महाराज के लिए सबसे बड़ा खतरा है, तो हमको उसको इस दुनिया से अलविदा करना है, इसलिए महाराज विकराल के कहने पर मैंने तुम सबको उठा लिया, पर तभी मुझे पता चला कि श्रेया और उसका पति शिव जिसका तुम लोग वन मंथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट कर रहे थे, वो तो तुम लोगों बीच मौजूद ही नहीं थे, उनके बीच तो उनकी परछाई थी और वो दोनों पता नहीं कहाँ पर छुप कर बैठे हैं, पर वो दोनों तो नहीं, पर तुम लोग तो थे, इसलिए मैंने तुम सबको उठा लिया। वैसे चिंता करने की कोई बात नहीं है, श्रेया और उसका पति को जब पता चला कि तुम सब हमारे कैद में हो तो वो लोग पृथ्वी से यहाँ आने के लिए निकल गए हैं और वो लोग ब्लैक आइलैंड के बेहद करीब है।
उद्धरण चिन्ह डॉट। शकीरा सारी कहानी उन सबको शॉर्ट में समझा देता है। इतनी देर से वेदांत जो शकीरा और सितारा की बातें सुन रहा था वो शकीरा की तरफ देखकर कहता है, तो तुम्हारे कहने का मतलब है हम पृथ्वी पर नहीं है, तो हम कहाँ पर है? तुम पागल हो गए हो क्या? हमको पागल समझा है जो तुम कुछ भी उलझुल बातें करोगे और हम उस पर यकीन कर लेंगे? तुम ये बातें न अपने जैसे किसी पागल के सामने करना, हमारे सामने तो बिल्कुल भी मत करना। उद्धरण चिन्ह डॉट। उसकी बात में हाँ में हाँ मिलता हुआ विकी कहता है, हाँ भाई बिल्कुल सही कह रहे हैं, वैसे भी तुम दोनों ऐसी पुराने जमाने की कपड़े पहनकर हमारे सामने आएंगे और ऐसी उलझुल बातें करेंगे तो हम तुम पर विश्वास करेंगे, तो ये तुम दोनों की गलतफहमी है। उद्धरण चिन्ह डॉट। वही शकीरा की बातें सुनकर और उन दोनों की वेशभूषा को देखकर रणविजय जी को कुछ कुछ समझ आ रहा था, क्योंकि वो श्रेया के बारे में सब जानते थे, उसके पास शातिया है इस बारे में भी और उनका खुद का रिबॉन हुआ है, तो वो समझ गए थे कि उनके आगे जो दो लोग खड़े हैं दोनों ही सही कह रहे हैं। वो इस वक्त पृथ्वी पर नहीं बल्कि पृथ्वी से बेहद दूर एक आइलैंड पर है, जिसका रास्ता पृथ्वी से होकर गुजरता है, और ये आइलैंड पृथ्वी की तरह ही एक दुनिया है जहां पर बुरी शक्तियां वास करी है, जो कि एक अदृश्य दुनिया है जिसके बारे में पृथ्वी पर रहने वाले किसी भी इंसान को कोई आइडिया नहीं थी। वही कबीर सिंघानिया और ऋषभ सिंघानिया की तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है कि उनके साथ क्या हो रहा है। वो सब कल तक तो अपने घर में थे, श्रेया और शिव की one month marriage anniversary celebrate कर रहे थे और अब अचानक वो ये कहाँ पर आकर फंस गए हैं। वही घर की लेडीज तो काफ़ी डरी हुई थी। सिया जी, नेहा जी, सुनीता जी और दादी सभी एक दूसरे का हाथ पकड़कर एक दूसरे को सहारा देते हुए खड़ी थी। वही खुशी अपने दादा देवराज सिंघानिया के पास उनको संभाले खड़ी थी। वही सितारा जो कब से अपने सामने मौजूद चार लड़कों की बकवास सुन रही थी, आखिर में जब उससे बर्दाश्त नहीं हुआ तो वो अपने तेज आवाज में कहती है, चुप, एकदम चुप, तुम लोगों को हमारी बातों पर विश्वास नहीं है तो नहीं सही, एक बार वो श्रेया हमारे सामने आ जाए, उसको मारकर फिर तुम सबको मैंने अपना गुलाम न बनाया तब देखना। अभी मेरा तुम लोगों के साथ बहस करने का कोई मूड नहीं, तुम लोगों ने दिमाग का दही कर दिया है। उसकी बात पूरी ही नहीं हुई कि बीच में ही रोहन कहता है, तुम कितनी झूठ बोल रही हो, अभी अभी तो तुम्हारे इस बॉडीगार्ड ने कहा था कि हम पृथ्वी पर नहीं है, पृथ्वी से दूर किसी सो कॉल्ड आइलैंड पर है, और अभी तुम हमारी पृथ्वी की लैंग्वेज में बात कर रही हो, वो कैसे? हाँ झूठी कही कि तुम कितनी बड़ी झूठी हो। उद्धरण चिन्ह डॉट। सितारा रोहन की बात सुनकर हंसकर कहती है, झूठी किसको कहा तुमने? उद्धरण चिन्ह डॉट। रोहन मून बनाकर कहता है, तुमको सुनाई नहीं देता, यहाँ तुम्हारे अलावा कोई और है क्या जिसने अभी कुछ बोला? तुम ही तो इतनी देर से बक बक कर रही थी ना, तो ओबीवॉसली झूठी मैंने तुमको ही कहा है। उद्धरण चिन्ह डॉट। रोहन की बातें सुनकर अब तक सितारा के गुस्से का कोई ठिकाना ही नहीं रहा था। अब तो उसके नाक और कान से धुआं निकलने लगा था। गुस्से के मारे उसने अपनी मुठिया बंद ली थी, जिससे उसके नाखून उसकी हथेलियों में गस गए थे, जिससे हल्का सा खून निकलने लगा था, पर उसको इसकी कोई फिक्र ही नहीं थी। वो अपनी गुस्से से लाल हो चुकी आंखों से रोहन और फिर बाकी सबको देखकर कहती है, तुम लोगों को मैं छोड़ूंगी नहीं, खासकर तुमको पिदी से लड़के।
रोहन की तरफ इशारा करते हुए कहती है, कोष्टक डॉट। तो रोहन उसकी तरफ उंगली करते हुए कहता है, तुमने पिदी किसको कहा हा, और तुमने थोड़ी ही हमको पकड़ा है, तो तुम छोड़ने की बात क्यों कर रही हो, पागल कही की। अब खुद को रोहन द्वारा पागल कहने पर सितारा का गुस्सा आसमान को छूने लगा था। वो अपने गुस्से में कुछ उल्टा सीधा करती उससे पहले ही शकीरा उसको पकड़कर अपने साथ उस कमरे से बाहर ले जाता है, पर जाते वक्त वो उन सबको एक लुक देकर चला जाता है, जिसे देखकर रोहन और विकी उसको अपने हाथ का मुट्ठी बनकर दिखा देते हैं। शकीरा सितारा को कारागृह के उस रूम से निकालकर बाहर खड़े दो अंगरक्षक को उस कमरे का द्वार बंद करने को कहकर सितारा को लेकर वहां से चला जाता है। वही उन दोनों के उस रूम से जाने के बाद वो चारों बॉयज राहत की सांस लेते हैं और एक दूसरे से कहते हैं, आज तो बाल बाल बच गए, नहीं तो पता नहीं वो दोनों हमारे साथ क्या करते। उद्धरण चिन्ह डॉट। उनकी बात सुनकर नेहा जी कहती है, तुम सब सच कह रहे हो, वो तो अच्छा हुआ कि श्रेया और शिव ने पहले ही हमको इन सब के बारे में सब बता दिया था और आगा भी किया था, पर पता नहीं फिर भी कैसे हम इन लोगों के कैद में आ गए। उद्धरण चिन्ह डॉट। उनकी बात पर सब सहमत थे। वेदांत कहता है, बात तो आपने बिल्कुल सही कही बड़ी मॉम, पता नहीं भाई और भाभी की वन मंथ एनिवर्सरी पर ऐसा क्या हुआ कि हम सब बेहोश हो गए थे और जब हमारी आंखें खुली तो हम यह इस जेल में कैद है। उद्धरण चिन्ह डॉट। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड। आप सबको आज का ये एपिसोड कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताना। एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना ना भूलना। कहानी में आगे क्या होगा जानने के लिए सुनिए कहानी का अगला episode. Friends, thank you for watching.